x square minus 4 x minus 12 is equal to 0 इसको हमें factorize करना लेकिन कपकी बार condition दे रखा है ठीक है condition क्या है कि when x is the set of natural number ठीक है कहने का मतलब कि जो x का value आएगा वो natural numbers होने चाहिए ठीक है इसके अलावा और कोई numbers नहीं हो सकता है ठीक है तो अब यहाँ पे चलते हैं हम इसको क्या करते हैं factorize करते है simply 12 के हमें 2 ऐसे factor करने है जो plus minus होके 3 हो जाए तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें 3 नहीं 4 हो जाए ठीक है तो 6 into 2 कर ले 6 minus 2 करेंगी तो 4 आ जाएगा ठीक है x square minus 4 की जगे 6 minus 2 रखना है into x minus 12 is equal to 0 expand करो इसको x square minus 6x plus 2x minus 12 is equal to 0 ठीक है अब यहाँ पे हमको common देखना है तो common x ही होगा क्योंकि यहाँ पे सिर्फ x है यहाँ 6 है तो common 6 हो नहीं सकता या 6 के और factor करने पे नहीं हो सकता तो हम सिर्फ x common रखनेंगे ठीक है यहाँ पे क्या बच जाएगा x minus 6 ठीक है अब यहाँ पे हमें क्या करना है plus 2 common करना है तो यहाँ से x बच जाएगा minus 6 is equal to 0 x minus 6 फिर से common हो गया and x plus 2 हमारा again दूसरा factor आ गया यहाँ से x का value find करेंगे तो 6 हो जाएगा ठीक है यहाँ से x का value find करेंगे तो minus 2 हो जाएगा ठीक है easy question है अब एक चीज़ देखो यहाँ पे की question में कहा गया की condition क्या दिया गया कि जो x है वो set of n होना चाहिए that means natural number होना चाहिए लेकिन एक चीज़ अगर हम लोग देखें तो जो minus 2 है हमारा वो किस में आता है integer में आता है clear natural number हमारे क्या होते है 1 से लेके infinite तक whole number की बात करें तो वो हमारे क्या होते है 0 से लेके infinite तक 0,1,2,3,4,5 and so on और अगर हम लोग integers की बात करें तो integers में हमारे 0 भी आता है means whole number भी आता है और सारे negative number भी आते है ठीक है तो it means कि जो x हमारा दूसरा आ रहा है minus 2 वो natural number नहीं है वो integer है it means कि जो हमारा answer हो जाएगा क्या हो जाएगा 6 हो जाएगा 6 क्या है natural number है ठीक है जाएगा जाएगा